आज हम करने वाले हैं Toyota aytaos का ये airbag की लाइट आ रही है तो आज हम इसी को diagnose करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि कहां से problem है जैसा की आप देख सकते हैं ये गाड़ी start हो जाती है पर इसमें airbag की light जाना ही रही है तो हम पहले इसे स्कैन करने वाले हैं और स्कैन करके देखते हैं इसमें क्या कोड आ रहा है तो जैसा की हमने स्कैन करा तो इसमें ये दो कोड आ रहा है ओपन इन ड्राइवर सर्कुट तो हमने इसका ये क्लॉक इस्प्रिंग जो होता है इसको खोलना है क्योंकि इसका ही कोड दिखा रहा था तो हम इसे अब खोल के उसके बाद दूसरा लगाने वाले हैं इसके बाद ये क्लॉक को खोल लेना है हमें जैसा कि आप देख सकते हैं क्लॉक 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 कि को खोल लिया है यह यहां चन्सक्राइब चेघ़ा इसको निधम देख बाद रहत हैं कि आप पर इस्जितbrar में आ रहिएंच एल नएा लगाने वाले हैं यह रहा हमारा नया प्लॉक स्क्रिंग जैसा कि आप देख सकते हैं तो हम इसे इस तरह इसे से फिट कर देंगे यह लॉक तो फसा होता है तो हम इसे प्रेस कर देंगे थोड़ा सा तो यह बैड जाएगा यह इसका clock spring बैट चुका है तो हम इसके cover को लगा लेंगा और यह दो circuit होती है airbag की यह वाली airbag की है यह horn की है जो horn वेस्ता है तो हमने यह दोनों circuit को भी लगा लिया है और cover को भी बांदिया है तो अब इसका clock spring को lock के लिकाल के उसके बाद steering को fit करेंगे तो steering हमने लगा दिया है अब steering bolt को tight करके उसके बाद airbag लगाया दाएगा यह circuit को हमने दोनों लगा लिया है यह उसके बाद हम अब ignition को on करके देखता हूं क्या हमारी airbag की light गई या फिर अभी भी आ रही है जो जैसा कि हमने गाड़ी को start किया और airbag की light चली गई गाड़ी हमारी proper ओके हो गई जो code दिखा रहा था वो code भी चला जाएगा उसके एनर से clear कर दूँगा और airbag की light हमारी चली गई काम हमारा हुआ